नमस्कार दोस्तों, जय श्री श्याम। जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि सर अभी रेगुलर बेस पे मार्केट में काफी ज्यादा क्रैशेस देखने को मिल रहा है। हमारा जो मार्केट डाउन जा रहा है वो 203% तक अभी तक नेगेटिव जा चुका है। तो क्या सर फ्यूचर में अभी आगे भी हमको और क्रैशेस देखने को मिल सकते हैं? अगर सर ये क्रैशेस हमको देखने को मिलेंगे तो एक्चुअल में जो ये मार्केट क्रैश हो रहा है, पहली चीज तो उसका रीजन क्या है, ये इतना क्रैश क्यों देखने को मिल रहा है, एंड दूसरी चीज है क्रैशेस हमको कब तक देखने को मिलेंगे। अगर मान लीजिए हमने म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है या मान लीजिए आपने म्यूचुअल फंड के अंदर स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है, तो हमको उस कंडीशन में क्या करना चाहिए, क्योंकि हमारा जो फंड है वो नेगेटिव जा रहा है, क्या हमको उसको होल्ड करके रखना चाहिए या हमारा जो फंड है उसको रिडीम कर देना चाहिए। तो आज की वीडियो में आपको उसकी कंप्लीट जानकारी मिलेगी। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए, स्क्रीन पे आपको एक चार्ट नजर आ रहा होगा। ये चार्ट दोस्तों 9 मई 2024 का है। यहाँ पे आपको ये पता पड़ेगा कि मार्केट में जो गिरावट हुई है वो कितने पॉइंट से हुई है। अगर हम निफ्टी 50 की बात करें दोस्तों तो 345 पॉइंट से यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। अगर हम परसेंटेज के रूप में देखें तो 1.55% से ये नेगेटिव गया है। अगर निफ्टी बैंक की बात करें तो 533.20 पॉइंट से क्या हुआ है, इसमें गिरावट देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों सबसे ज्यादा अगर हम गिरावट की बात करें तो सबसे ज्यादा गिरावट आई है एक तो सेंसेक्स में आई है, एक आई है बीएसई स्मॉल कैप में। सेंसेक्स की बात करें दोस्तों तो 1.45% की गिरावट है। अगर इसको हम पॉइंट्स में देखें तो एक हजार बासठ पॉइंट टू टू पॉइंट्स की यहाँ पे हमको गिरावट देखने को मिली है। अगर हम बात करें बीएसई स्मॉल कैप की तो 1110.84 की यहाँ पे हमको गिरावट देखने को मिली है। अगर हम इसको दोस्तों परसेंटेज में बात करें तो 2.41% की यहाँ पे हमको गिरावट देखने को मिली है। अगर आपने म्यूचुअल फंड के अंदर आपके पोर्टफोलियो में स्मॉल कैप के फंड हैं तो दोस्तों कल का जो मान लीजिए आज आपको वीडियो मिल रही है 10 तारीख को, तो आज का जब आप मॉर्निंग में आपने रिटर्न चेक करा होगा आपके पोर्टफोलियो में जाके, तो आपके जो जो स्मॉल कैप के फंड हैं वो आपको Nagative Return दिखा रहे होंगे और Nagative Return भी काफी अच्छा खासा वो दिखा रहे होंगे, बिकॉज यहाँ पे आपको परसेंटेज के रूप में देखें तो मार्केट काफी ज्यादा डाउन है। अब बात ये आती है कि सर ये मार्केट डाउन है, इसका एक्चुअल में रीजन क्या है। मार्केट में दोस्तों जितनी भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है उसका सबसे बड़ा रीजन है दोस्तों लोकसभा चुनाव। अब आप बोलोगे कि सर चुनाव से क्या फर्क पड़ेगा, चुनाव से मार्केट कैसे डाउन हो जाएगा? तो सीधी सी बात यहाँ पे ये चीज समझो, अगर आपने यूट्यूब पे देखा हो, न्यूज़पेपर में भी आया था, मोदी का एक नारा था मोदी जी का, उनने बोला था इस बार 400 पार, ठीक है, 400 पार का जो नारा था दोस्तों वो कहीं ना कहीं पॉसिबल नहीं लग रहा है। क्यों नहीं लग रहा है दोस्तों? भी जितने भी इलेक्शन हुए हैं दोस्तों, जितनी भी वोटिंग हुई है उस हिसाब से दोस्तों जितना भी उनका एनालिसिस हुआ है तो इस बार वोटिंग दोस्तों बहुत ज्यादा कम हुई है। इस वजह से क्या है दोस्तों, मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। अब आप ये बोलोगे कि सर वोटिंग कम हुई है तो इससे इसमें इंपैक्ट क्यों पड़ेगा? तो देखो यहाँ पे सीधी सी बात है, यहाँ पे दो आर्टिकल निकल के आते हैं। पहला आर्टिकल आपके सामने है लोकसभा चुनाव का, जानकारों की माने तो भारतीय शेयर बाजार ने पहले ही लोकसभा चुनावों में भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए की जीत को कम कर दिया है, जिसकी वजह से शेयर बाजार में समय से पहले मुनाफा वसूली शुरू हो गई है। अब मुनाफा वसूली का मतलब यह है कि हमारे जो इंडिया का स्टॉक मार्केट है, फॉरेन कंट्रीज के जितने भी लोग हैं उनने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखा था, वो लोग क्या कर रहे हैं, रेगुलर बेस में अपना पैसा रिडीम कर रहे हैं। अब रिडीम क्यों कर रहे हैं, वो इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों मैंने अभी थोड़े टाइम पहले एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अभी जो लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं, अगर मान लीजिए वापस से मोदी जी की सरकार आ जाती है तो हमारा जितना भी इन्वेस्टमेंट है स्टॉक मार्केट मार्केट का, उसमें आपको गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। जब तक इलेक्शन का रिजल्ट नहीं आ जाता जब तक तो गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन मान लीजिए रिजल्ट आ जाता है और मोदी जी के पक्ष में आता है तो क्या होगा, गिरावट हमको देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों अगर मोदी जी के विपक्ष में अगर रिजल्ट आ जाता है तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, मार्केट में और ज्यादा गिरावट देखने को मिलेगी। क्योंकि दोस्तों नॉर्मल सी बात है, अभी मोदी जी का जो कामकाज है काफी टाइम पीरियड से चल रहा है, अगर कोई नई सरकार बनती है तो प्रॉपर तरीके से वो खुद की सब चीजें लागू करेगी, जिससे क्या होगा दोस्तों, मार्केट वापस से क्रैश हो सकता है। इसलिए क्या है दोस्तों, हमारे इंडिया का जो भी स्टॉक मार्केट है, अब फॉरेन कंट्री में जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है उन लोगों ने ये न्यूज देखी कि भैया यहाँ पे जितनी भी वोटिंग हुई है काफी ज्यादा कम हुई है एंड मोदी जी का जो टारगेट था इस बार 400 पार, वो कहीं ना कहीं पूरा नहीं हो पा रहा है। कहीं ना कहीं ये डर है सरकार को कि इस बार मोदी सरकार आ भी सकती है और नहीं भी आ सकती है। इस वजह से क्या हो रहा है, जो फॉरेन कंट्री है वो रेगुलर बेस पे अपने मनी का विड्रॉ कर रहे हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए एक आर्टिकल और मैं आपके सामने रखता हूं जिससे प्रॉपर तरीके से आपको पता पड़ेगा। विदेशी निवेशकों की बिकवाली, प्रॉफिट मार्ट सिक्योरिटीज के अविनाश गोरस्कर ने मीडिया रिपोर्ट में कहा है कि एफआईआई इस महीने भारी बिकवाली कर रही है। मई 2024 में गुरुवार तक कैश सेगमेंट से एफआईआई हजार आठ सौ तिरसठ करोड़ रुपए बेच चुका है। अब सिंपली दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए आप, पंद्रह हजार आठ सौ तिरसठ का जो करोड़ का जो पैसा था वो निकल चुका है। इतना पैसा निकला है, अगर हम इसको राउंड फिगर में देखें, मान लीजिए पंद्रह पंद्रह हजार करोड़ जब पैसा निकला है तो कितने परसेंट से हमको मार्केट नेगेटिव देखने को मिला है, दो से तीन परसेंट से। अगर मान लीजिए अगर हम हंड्रेड परसेंट की बात करें तो कितना ज्यादा भारी मात्रा में यहाँ पे पैसा लगा हुआ है। तो अब बात ये आती है कि सर हमको ये तो पता पड़ गया कि मार्केट में जितना भी हमको क्रैशेस देखने को मिल रहा है वो क्रैश क्यों देखने को मिल रहा है, लेकिन सर अब हमारे दिमाग में ये वाली बात नहीं आ रही है कि हमारे फंड में, हमारे म्यूचुअल फंड के अंदर जितना भी हमने इन्वेस्टमेंट कर रखा है वो रेगुलर बेस पे डाउन जा रहा है, तो हम हमारा जो पैसा है उसको कैसे बचाएं। तो देखो सिंपल सा तरीका मैं आपको बताता हूं। पहली चीज तो ये है, जो मार्केट में क्रैशेस आ रहे हैं, जो मार्केट डाउन हो रहा है, इसको आप एक अपॉर्चुनिटी के रूप में लेके चलो। अगर मान लीजिए आपके पास थोड़ा पैसा है, अगर आपके पास पांच हजार, दस हजार या पचास हजार, ठीक है, अगर एक लाख रुपए भी है दोस्तों इस टाइम, तो इजीली क्या कर सकते हो आप, म्यूचुअल फंड में लमसम कर सकते हो। जिससे क्या होगा दोस्तों, अगर आप मार्केट डाउन के टाइम अभी म्यूचुअल फंड में पैसा डाल दोगे तो क्या होगा, आपको ज्यादा से ज्यादा यूनिट्स अलॉट होंगे। अब बात आती है कि सर मान लीजिए हमने म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, वो रेगुलर बेस में डाउन जा रहा है। अगर मैं मेरी बात करूं दोस्तों तो मेरे पोर्टफोलियो में जितने भी फंड है वो स्मॉल कैप कैटेगरी के हैं, ठीक है। अभी दोस्तों अगर मैं बात करूं कल की और आज की, तो दो दिन के अंदर दोस्तों मेरा जो लॉस हुआ है वो तीन हजार का लॉस हुआ है। तो क्या सर मैं ये तीन हजार के लॉस को देके मेरा पैसा निकाल लूंगा या मेरे फंड को स्विच कर लूंगा? नहीं, क्योंकि इससे पहले भी मेरे साथ ऐसी बहुत सी कंडीशन हो चुकी है। मेरा जो फंड है, ठीक है, मैंने लास्ट आपको बताया था वो छह हजार से नेगेटिव गया था, लेकिन इसने जब पॉजिटिव आया था तो मुझे बारह हजार से इसने पॉजिटिव रिटर्न बना के दिया था। अभी दोस्तों अगर मान लीजिए तीन हजार से नेगेटिव गया है, अगर ये आठ हजार भी नेगेटिव चले जाएगा ना दोस्तों तो भी मुझे कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, क्योंकि म्यूचुअल फंड क्या होता है दोस्तों, अगर दो पॉइंट से नीचे जाता है ना तो क्या होगा, तीन पॉइंट से चार पॉइंट से अप आएगा। ये मार्केट है, ऐसा नहीं है कि रेगुलर बेस पे डाउन जाएगा या रेगुलर बेस पे अप ही आएगा। देखो मार्केट है, जब तक ये नेगेटिव नहीं जाएगा तो मार्केट में नया पैसा नहीं आएगा, जब तक मार्केट में नया पैसा नहीं आएगा तो मनी का जो सर्कुलेशन है वो अंदर प्रॉपर तरीके से नहीं घूम पाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको रीजन बता दिया है, जो लोकसभा के चुनाव चल रहे हैं दोस्तों ये बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि एक्चुअल में इस बार जितने भी वोटिंग्स हुई है दोस्तों वो काफी कम मात्रा में हुई है और सरकार का एक टारगेट था कि इस बार चार सौ पार, वो चार सौ पार का तो दोस्तों कहीं नजर नहीं आ रहा है कि पॉसिबल है या नहीं, बल्कि अब ये डर और है कि इस बार बीजेपी आ पाएगी या नहीं, ठीक है। अभी हम इस मैटर में नहीं पढ़ते हैं कि बीजेपी आती है कांग्रेस आती है, वो अलग ही मैटर है, ठीक है। हम हमारे पॉइंट की तरफ देखते हैं। हमने इस पॉइंट को इसलिए छेड़ा है जिससे ये पता पड़ सके कि मार्केट में जितना भी क्रैशेस आ, आ रहा है वो क्यों आ रहा है। यहाँ पे ये चीज आपको पता पड़ गई। अब बात ये आती है कि सर मान लीजिए सभी के सभी फंड अगर मेरे स्मॉल कैप कैटेगरी है के हैं तो उस कंडीशन में क्या होगा। देखो पहली चीज तो ये, मार्केट में किसी भी तरीके का कोई सा भी क्रैश आता है तो सबसे ज्यादा जो इंपैक्ट पड़ता है वो किस फंड में पड़ता है, वो स्मॉल कैप कैटेगरी में पड़ता है। अभी मैंने आपको बताया दो दिन में मेरा तीन हजार रुपए का लॉस हुआ है। अब क्यों हुआ है? वो इसलिए हुआ है कि मेरे पोर्टफोलियो में जितने भी फंड है वो सारे के सारे स्मॉल कैप कैटेगरी के, सिर्फ एक ऐसा इकलौता फंड है जो S B I Magnum mid cap, जो मिड कैप कैटेगरी का है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है, अगर म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है। अब गलती आपको क्या नहीं करनी है, देखो आपको दो गलती नहीं करनी है। पहली गलती तो ये नहीं करनी है कि आपका जो फंड है उसको आपको स्विच नहीं करना है, क्योंकि अभी एक्चुअली में क्या है, जो स्मॉल कैप के इन्वेस्टर है, मुझे कमेंट्स भी आ रहे हैं कि सर मेरा मान लीजिए स्मॉल कैप का कोई सा भी फंड है, जैसे मान लीजिए क्वांट स्मॉल कैप का फंड है, सर मुझे अच्छा रिटर्न नहीं दे रहा है, काफी ज्यादा डाउन जा रहा है, तो क्या सर मैं इसको फ्लेक्सी कैप में या लार्ज कैप में या इंडेक्स फंड में सर इसको स्विच कर लूं? तो देखो ये गलती आप भूल के भी मत करना। अगर ये गलती करोगे तो दोस्तों टैक्स वगैरह हर चीज से आप फंस जाओगे। और पहली चीज तो ये है दोस्तों, अगर मान लीजिए आज दो हज़ार चौबीस अभी आपने नई नई एसआईपी चालू करी है, आपका टारगेट है मुझे पंद्रह साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना है। अब पंद्रह साल में दोस्तों मार्केट में कितने ज्यादा क्रैश आएंगे आपको पता है कि 2025 में कौन सा क्रैश आने वाला है, 2026 में कौन सा क्रैश आने वाला, नहीं पता। इसलिए क्या है दोस्तों, रेगुलर बेस पे अपने फंड को स्विच करोगे तो क्या होगा दोस्तों, रिटर्न नहीं बना पाओगे, फ्यूचर में जो कॉर्पस चाह रहे हो वो नहीं बना पाओगे। अब सेकंड बात आती है कि सर हमको हमारा पैसा निकाल लेना चाहिए या नहीं। देखो अभी मार्केट में काफी ज्यादा क्रैश है, अगर मार्केट क्रैश में पैसा निकालोगे तो लॉस में आप क्या करोगे, पैसा निकाल लोगे। अब मान लो म्यूचुअल फंड में आपने दस हजार रुपए अभी तक जमा करा दिए, पांच हजार रुपए का रिटर्न मिल गया, टोटल वैल्यू हो गई पंद्रह हजार रुपए की, ठीक है। अब मान लो तीन हजार रुपए से आपका नेगेटिव चलेगा, टोटल वैल्यू कितनी हो गई बारह हजार की। अब आप ये सोच रहे हो कि भैया ये बारह हजार कहीं नौ हजार ना हो जाए, आठ हजार ना हो जाए, इससे अच्छा मैं बारह हजार रुपए निकाल लेता हूँ, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि दोस्तों अभी के टाइम में अगर आप पैसा निकाल लोगे तो आप लॉस में चले जाओगे। इसलिए आपको क्या करना है, सिंपली वेट करना है। मार्केट है दोस्तों, नेगेटिव भी जाएगा पॉजिटिव भी आएगा, ऐसा नहीं है रेगुलर बेस में पॉजिटिव जाएगा ये रेगुलर बेस में ये नेगेटिव आएगा, ठीक है। इसलिए क्या होगा दोस्तों, अभी अगर आपकी वैल्यू बारह हजार भी हो गई है ना तो इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू रखो। अगर ये आठ हजार हो जाए तो भी आपको कंटिन्यू रखना है, ठीक है, क्योंकि अगर आठ हजार भी हो गया ना दोस्तों तो अभी आपका पंद्रह था ना, ये पंद्रह का दोस्तों कब सोलह हजार कब सत्रह हजार हो जाएगा पता नहीं पड़ेगा। म्यूचुअल फंड में यही चीज है दोस्तों, अगर मार्केट जैसे मान लीजिए तीन दिन डाउन गया, ठीक है, तीन दिन के अंदर मेरा तीन, दो दिन के अंदर मेरा दो तीन हजार रुपए का लॉस हो गया। अब क्या होगा, जैसे मार्केट अप जाएगा तो मुश्किल से दोस्तों वन वीक नहीं लगेगा और जो मेरा ये लॉस है ना ये प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कंप्लीट दोस्तों मैंने जानकारी दे दी है। अभी भी अगर आप ये सोच रहे हो कि सर ये मार्केट में जितना भी ज्यादा इतना क्रैश आ रहा है तो उसमें हमको क्या करना चाहिए, तो सिंपली मैंने आपको बता दिया है, अभी कुछ भी नहीं करना है। अगर आपके पास पैसा हो तो म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करो, ज्यादा से ज्यादा यूनिट्स आपको मिलेंगे, आपका ही बेनिफिट्स होगा। लेकिन आपको अपने फंड को ना तो स्विच करना है ना पैसों को रिडीम करना है। एक्चुअल में क्या है दोस्तों, अभी जो विदेशी हैं, ठीक है, अगर हम फॉरेन कंट्रीज की बात करें वो लोग तो पैसा निकाल रहे हैं, लेकिन क्या अगर हम इंडिया की बात करें ना तो इंडिया के इन्वेस्टर भी ये गलती कर रहे हैं, रेगुलर बेस से क्या कर रहे हैं, वो मनी का विड्रॉ कर रहे हैं। इस वजह से भी काफी ज्यादा क्रैश हमको मार्केट में देखने को मिल रहा है। इसलिए आपको ये गलती नहीं करनी है, बिल्कुल शांति से आराम से अपना इन्वेस्टमेंट करो, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, कोई इतना बड़ा क्रैश भी नहीं है, ठीक है। नॉर्मल सी बात है दोस्तों, दो से तीन परसेंट का क्रैश है दोस्तों, इससे बड़े-बड़े क्रैश भी होते हैं, लेकिन नॉर्मल सी बात है, हमको बिल्कुल पेशेंस हमारा नहीं खोलना है और प्रॉपर तरीके से हमको हमारा इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू रखना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों, जय श्री राधे।